नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है Apka Dost चैनल पर। हर कदम आपके साथ एक नई सोच के साथ। संविदा रोजगार सहायक शिक्षक अतिथि शिक्षकों के लिए लेटेस्ट खबर आ रही है। कर्मचारियों की मांगों पर सरकार लेगी फैसला, समिति का हुआ गठन। आइए जान लेते हैं पूरी खबर को विस्तार से। Let's go. Madhya Pradesh की कमलनाथ सरकार ने चुनाव में रोजगार सहायक अतिथि शिक्षक एवं समस्त संविदा कर्मचारियों को नियमित करने और जिन संविदा कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया गया है उन्हें पुनः नौकरी में वापस रखने की घोषणा की थी। सरकार बनने के बाद से ही कर्मचारी संगठन सक्रिय हैं और अपनी मांगों को लेकर सरकार पर दबाव बना रहे हैं। वहीं सरकार ने फिलहाल साफ कर दिया है कि वित्तीय भार से जुड़ी एक भी मांग पूरी नहीं होगी। इस बीच सरकार ने अतिथि शिक्षकों, रोजगार सहायकों एवं अन्य संविदा कर्मचारियों के संगठनों से प्राप्त स्थायीकरण व अन्य मांगों से संबंधित अभ्यावेदन जिनमें वित्तीय भार निहित नहीं है, उन पर निर्णय लेने के लिए छह सदस्यीय समिति का गठन किया है। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा इसके आदेश जारी किए जा चुके हैं। यह समिति तीन माह में अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। कर्मचारियों की मांगों पर निर्णय लेने के लिए गठित की गई समिति के अध्यक्ष सामान्य प्रशासन मंत्री गोविंद सिंह होंगे। वहीं जनजातीय कल्याण मंत्री ओमकार सिंह मरकाम, स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी, वित्त मंत्री तरुण भनोट, प्रमुख सचिव वित्त विभाग को समिति का सदस्य बनाया गया है। अपर मुख्य सचिव सामान्य प्रशासन विभाग समिति के संयोजक होंगे। समिति तीन महीने में अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी, जिससे एक बार फिर संविदा कर्मियों का भविष्य अधर में है, क्योंकि तीन माह में लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लग जाएगी और चुनाव भी आ जाएंगे। मामला अब लोकसभा चुनाव तक लटक जाएगा। दरअसल सरकार और कर्मचारियों के बीच बुधवार को पहली बैठक हुई थी। कर्मचारियों की ओर से मान्यता प्राप्त कर्मचारी संगठन के करीब 300 नेताओं को बुलाया गया था। इसमें सरकार की ओर से तीस तीन मंत्री बाला बच्चन, गृह मंत्री गोविंद सिंह, सामान्य प्रशासन विभाग पीसी शर्मा, विधि विधायी मंत्री शामिल हुए। इस बैठक में यह साफ हो गया था कि फिलहाल प्रदेश के कर्मचारियों को सरकार अभी नगद लाभ नहीं देगी, यानी वित्तीय भार से जुड़ी एक भी मांग पूरी नहीं होगी। इसके लिए एक से डेढ़ साल तक का समय इंतजार करना पड़ेगा। जिन मांगों को पूरा करने में कोई खर्च नहीं आ रहा है वो लोकसभा चुनाव के पहले पूरी हो जाएंगी। मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष वीरेंद्र खोंगल ने बिना वित्तीय भार से जुड़ी मांगों को लोकसभा चुनाव के पहले पूरा करने का प्रस्ताव रखा, जिसका मंत्री पीसी शर्मा ने समर्थन किया था। कर्मचारी संगठनों की वह मांगें जिस पर सरकार पर फिलहाल वित्तीय भार न आए, ऐसे मांगों पर निर्णय के लिए छह सदस्यीय समिति गठित की गई है। यह समिति तीन माह के भीतर अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी। इन कर्मचारियों को नई सरकार से उम्मीदें थीं कि सरकार में आते ही उनकी मांगें पूरी हो जाएंगी, लेकिन सरकार पहले से ही कई बड़े फैसले ले चुकी है जिसको पूरा करने पर सरकार का फोकस है, लेकिन कर्मचारियों की मांगें पूरी होने में समय लग सकता है। संविदा कर्मचारियों को नियमित करने और निष्कासितों को बहाल करने की मांग मंत्रियों के समक्ष कर कर्मचारी संगठनों की मांगों को लेकर बुलाई गई बैठक में मध्य प्रदेश संविदा कर्मचारी अधिकारी महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष रमेश राठौर ने प्रदेश के बहत्तर हजार संविदा कर्मचारियों का पक्ष रखते हुए मंत्री पीसी शर्मा का बाला बच्चन गोविंद सिंह को अवगत कराया कि मध्य प्रदेश के संविदा कर्मचारियों को नियमित करने और निष्कासितों की बहाल करने में मध्य प्रदेश सरकार पर कोई भी वित्तीय भार नहीं आएगा। इसके लिए उन्होंने मंत्रियों को सुझाव भी दिए थे। उन्होंने कहा था कि मध्य प्रदेश में बहत्तर हजार संविदा कर्मचारी हैं और एक लाख पद खाली हैं। मध्य प्रदेश के संविदा कर्मचारियों को उन पदों पर संविलियन कर दिया जाए। दूसरा ऑप्शन यह है कि सभी कर्मचारी केंद्र सरकार की परियोजनाओं में कार्य कर रहे हैं, केंद्र सरकार पैसा दे रही है, इसलिए राज्य सरकार पर कोई वित्तीय भार नहीं आएगा। तीसरा ऑप्शन सरकार को यह दिया जाए गया कि अधिकांश संविदा कर्मचारी पद के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं, जो संविदा कर्मचारी पद के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं उनको उसी पद पर नियमित कर दिया जाए। जिन संविदा कर्मचारियों को परियोजना समाप्त होने से हटा दिया गया है वह गलत तरीके से हटा दिया गया है, उनका पक्ष सुनकर उन्हें विभाग की ही अन्य परियोजनाओं में संविलियन कर दिया जाए, जिससे निष्कासित संविदा कर्मचारी की बहाली भी हो जाएगी। साथियों, आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप अपनी राय अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी संविदा रोजगार सहायक अतिथि शिक्षक साथियों को ये महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। और दोस्तों, आपसे अपील है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट जानकारी पाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। आपका दिन शुभ हो।